Hello friends, welcome to my channel. Friends, आज मैं फिर आपके सामने हूँ एक और नई मज़ेदार कहानी के साथ। आज की हमारी कहानी है Ranga's marriage by Masti Venkatesh Iyengar. This story is about a boy who lives in a village name Hosahalli. Hosahalli गाँव में रहने वाला ये लड़का जो अपनी स्टडीज़ के लिए बेंगलोर गया था और वहाँ से लौट के आया है। तो राइटर इस बॉय के बारे में इंफॉर्मेशन देते हुए कहते हैं कि ये ऐसा लड़का है जो हमारे गाँव से बहुत कम लोग इंग्लिश सीखने या बोलने वाले रहे। उनमें से ये एक बच्चा है जिसके फादर अकाउंटेंट थे और उन्होंने अपने बेटे को अपने गाँव से बाहर या बेंगलोर जैसे बड़े शहर में भेजने का साहस किया। यहाँ राइटर इस चैप्टर की शुरुआत में ये कहते हैं कि रंगाज मैरिज सुन करके किसी के भी दिमाग में सवाल आ सकता है कि शायद ये भगवान रंगनाथ की शादी की कहानी है, तो इसका नाम मैंने कुछ और क्यों नहीं रखा, जैसे कि रंगनाथ विजया या रंगनाथ विवाह। लेकिन ये भगवान रंगनाथ की शादी की कहानी नहीं है, बल्कि मेरे ही गाँव के एक लड़के की कहानी है। इस लड़के का नाम है Ranga, जिसे प्यार से सभी Ranga ही बुलाते हैं, और मैं इसकी शादी की कहानी आपको बताने जा रहा हूँ। सबसे पहले मैं ये बता रहा हूँ, मतलब राइटर कहते हैं कि मैं बता रहा हूँ आपको कि हम होशाहल्ली गाँव में रहते हैं, जहाँ मैं और Ranga दोनों रहते हैं। होशाहल्ली गाँव का नाम आपने शायद ज़रूर सुना होगा, लेकिन अगर आपने ये नाम नहीं सुना है तो ये बहुत दुख की बात है, लेकिन आपकी गलती नहीं है, क्योंकि कोई भी मेंशन नहीं है किसी भी ज्योग्राफी बुक में हमारे इस गाँव के बारे में। और जो इंग्लैंड से साहिब लोग आए, जिन्होंने इंग्लिश में राइटिंग की और उन्होंने इंग्लिश में ही सारे मैप्स वगैरह बना दिए, उन्होंने हमारे गाँव के ऊपर बिल्कुल भी ध्यान नहीं दिया। उनकी तो छोड़िए, हमारे खुद के अपने देश के लोगों ने हमारे गाँव को मैप पे मेंशन करने की जहमत नहीं उठाई। चलिए जाने दीजिए, अब आगे बढ़ते हैं। हमारी शुरुआत Ranga की शादी से हुई थी, लेकिन इस गाँव के बारे में मैं आपको थोड़ी सी और इन्फॉर्मेशन देना चाहती हूँ कि ये गाँव मैसूर के आसपास है और जैसे कि मैसूर भारतवर्ष का हिस्सा है, ऐसे ही और छोटी-छोटी चीज़ें जो होशाहल्ली को स्पेशल बनाती हैं वो भारत का हिस्सा ही हैं। जैसे कि हमारे गाँव की खूबी है हमारे गाँव के कुछ आम के पेड़, और इन आम के पेड़ों पर जो कच्ची कैरी आती है, कच्चा आम आता है, इसकी अपनी एक विशेषता है। राइटर कहते हैं एक बार मैं इस आम से, इस पेड़ से तोड़कर एक कच्चा आम यानी एक कच्ची कैरी लेकर के आया और उसकी चटनी बनाई गई, और जब चटनी इतनी खट्टी थी कि जैसे ही जीभ पे रखा ऐसे लगा कि दिमाग के आखिरी कोने में जाके उसकी खटास ने हिट किया हो।
और ऐसा लगा सारी चेतना खुल गई उस खटास से। और जब वो चटनी खाई तो उसके बाद जो खांसी उठी है तो डॉक्टर के पास जाए बगैर काम नहीं बना। और तब डॉक्टर ने ये बताया कि ये एक स्पेशल क्वालिटी का आम होता है, जिसकी खटास में इतना ज़्यादा तीखापन है, जिसकी वजह से खांसी उठती है। तो ये है हमारे गाँव की खूबी। ऐसे ही हमारे गाँव में एक तालाब है, जिसमें एक क्रीपर उगता है, जिसके पत्ते इतने बड़े होते हैं कि जब जो लोग गाँव में उस तालाब में नहाने जाते हैं, वो केवल दो पत्ते तोड़ लेते हैं और सारा दिन इस बात की टेंशन खत्म कि अब हम दोपहर का खाना या शाम का नाश्ता या रात का खाना किस चीज़ पर रख करके खा सकते हैं। तो इस तरह की खूबियों से भरा हुआ है हमारा गाँव। आप मुझे जब भी वहाँ आए, मुझे बस बता दीजिए कि आप किस जगह हैं, मैं आपको पूरा डायरेक्शन दे सकता हूँ कि आपको हमारे गाँव में किस तरह से एंटर होना है। इसके बाद राइटर अपने मेन टॉपिक पे आते हैं, वो कहते हैं, अब मैं आपको Ranga की शादी की कहानी बता रहा हूँ। ये दस साल पहले की बात है। उस समय इस गाँव के बहुत ही कम लोग इंग्लिश जाना करते थे। हमारे गाँव के अकाउंटेंट जो हैं, उन्होंने सबसे पहले ये हिम्मत की कि अपने बेटे को पढ़ने के लिए बेंगलोर भेज दिया। और उस समय जब कम लोग इंग्लिश जानते थे, लेकिन आज का समय ऐसा है कि यहाँ हर बच्चा इंग्लिश जानने लगा है और छुट्टियों में आप देख सकते हैं कि जब आप सड़क पे निकलें तो आपस में इंग्लिश में बात करते हुए छोटे छोटे बच्चे आपको वहाँ दिख जाएँगे। एक बड़ा मज़ेदार किस्सा राइटर बताते हैं कि एक बार वो रामा राव के घर में थे और उन्हें जलाने के लिए लकड़ी की ज़रूरत पड़ी, तो जब लकड़ी वाली लकड़ी लेकर के आई तो रामा राव का बेटा उनके पास आया और उनसे पूछा कि कितने पैसे देने हैं, तो वो बोली, उसने कहा फोर, चार पैसे। तो वो उसका बेटा बोला कि सॉरी, मेरे पास इसका चेंज नहीं है। अब वो वो औरत समझ ही नहीं पाई कि चेंज का मतलब क्या है। हकीकत तो ये है, उस समय मैं खुद नहीं समझ पाया था कि चेंज का मतलब क्या है। तब मैं Ranga के घर गया और मैंने Ranga से पूछा और जब उसने मुझे समझाया कि चेंज का क्या मतलब है तो मुझे समझ में आया। तो ये थी हमारे गाँव में इंग्लिश में हाथ तंग होने की कहानी। तो इस तरह से जब Ranga बेंगलोर से लौट करके आया तो सबको बहुत ज्यादा क्यूरियोसिटी थी कि ओहो, अकाउंटेंट का बेटा आ गया, बेंगलोर से लौट के आया है, चलो चलो चलकर देखते हैं कि वो कैसा दिखता है, क्या बदलाव आया है। ये सोचकर कि सारे सारे गाँव के लोग Ranga के घर पे दरवाजे के बाहर इकट्ठे हो गए ये देखने के लिए कि Ranga अब कैसा दिखता है। जब वहाँ पे बहुत भारी भीड़ लगी हुई थी तो सारे लोग ऐसे देख रहे थे जैसे कि वहाँ कोई बंदर का नाच होने वाला है। एक लड़के ने तो हँसी में कह भी दिया कि आप यहाँ क्या कर रहे हैं, अगर बंदर का नाच नहीं देखना है तो। खैर जाने दीजिए। अब वहाँ जब सारी भीड़ इकट्ठी हो गई, Ranga अंदर से निकल के आया तो सब लोग उसे बड़ी हैरानी से देख रहे थे और एक ओल्ड लेडी ने उसके सीने पर हाथ फेरा और बोलती है कि ओहो, इसने अभी भी जनेऊ पहना हुआ है, मतलब इस लड़के ने अपनी जात नहीं खोई। ये सुनकर के Ranga को बहुत जोर से हँसी आई।
फिर जब सारे लोग धीरे धीरे करके जाने लगे और उन्हें लगा कि नहीं, इन छह महीनों में भी Ranga में कोई अंतर नहीं आया है तो सब लोग धीरे धीरे करके जाने लगे। लेकिन मैं उनका बहुत पुराना पहचान वाला था, इसलिए वहीं रुका रहा। जब Ranga ने मुझे देखा तो आके बड़ी श्रद्धा से उसने मेरे पाँव छुए, तमीज से नमस्कार किया और बैठ के मुझसे बातचीत करने लगा। तो मुझे ये एहसास हुआ कि Ranga में वास्तव में कोई अंतर नहीं आया है। और मैंने Ranga को बड़, बड़े दिल से आशीर्वाद दिया कि चलो तुम्हारी, तुम्हारा जीवन सुखी हो और बहुत जल्दी तुम्हारी शादी हो जाए। इस तरह के थोड़े से वाक्य आपस में आदान प्रदान करने के बाद मैं अपने घर लौट आया। उसी दोपहर मैं जब, मैं जब दिन में आराम कर रहा था तो Ranga में अपने हाथ में ऑरेंजेस लेके मेरे घर आया और बहुत आराम से तमीज से उसने बात की। और जब मैंने उससे बातचीत में उससे पूछा कि शादी करने के बारे में क्या विचार है तो उसके विचार मुझे जानने को मिले। Ranga से ये पूछने पर कि शादी के बारे में उसके क्या विचार हैं, उसने कहा कि मैं अभी शादी करने नहीं जा रहा हूँ, मतलब मैं अभी शादी नहीं करूँगा, मैं एक सही लड़की ढूंढूँगा, क्योंकि बेंगलोर में मैंने देखा कि एक ऑफिसर हैं जिन्होंने अभी छः महीने पहले शादी की है, वो खुद थर्टी की एज में चल रहे हैं और उनकी वाइफ ट्वेंटी फाइव की हैं। मुझे लगता है कि वो लोग आपस में प्यार से बोल सकते हैं, बात कर सकते हैं, अपने थॉट्स को एक दूसरे को समझा सकते हैं, क्योंकि वो दोनों ही मैच्योर हैं। और जैसे आजकल होता है कि हमारे गाँव में बहुत कम एज में लड़की की शादी कर दी जाती है, ऐसे में लड़की केवल प्यार के दो शब्द या गुस्से के दो शब्दों को ही समझ सकती है, उसके अलावा अपने थॉट्स को उस तक पहुंचाने का मेरे पास कोई खास साधन नहीं होगा। इसलिए मैं किसी भी अनमेच्योर लड़की से शादी नहीं करना चाहता, चाहे मुझे इसके लिए बैचलर ही रहना, रह जाना पड़े, लेकिन शादी करूँगा तो किसी मैच्योर लड़की से ही करूँगा। Ranga का मानना ये था कि वो शादी उसी लड़की से करेगा जिसको वो एडमायर करता हो। वो ये सोचेगा कि शादी के लायक वो लड़की है कि नहीं। एक गाँव की लड़की जिसकी एक तरफ गाल पे दूध के निशान पड़े हों और दूसरी तरफ चेहरा पसीने से भीगा हो, ऐसी लड़की मेरे लायक नहीं है, ये Ranga सोचता था। तो मुझ राइटर को ये लगा कि ये लड़का जो आगे जाके एक बहुत अच्छा हस्बैंड साबित हो सकता है, लेकिन इसने अपने आप को बैचलर रखने की सोच ली है, क्योंकि गाँव में बहुत कम उम्र में शादी करने का ही रिवाज था। खैर, Ranga से थोड़ी बहुत बातचीत हुई, उसके बाद Ranga अपने घर चला गया। लेकिन उसके जाने के बाद भी मेरे मन में उथल-पुथल मची रही कि मुझे Ranga की शादी करवानी ही है। अब ये मैंने डिसाइड कर लिया था। तब मेरे ध्यान में आई रामा राव की भतीजी, एक ग्यारह साल की सुंदर सी लड़की जो कि आजकल उन्हीं के साथ घर पे रहती थी।
वो एक बड़े कस्बे में रहती थी लड़की, इसलिए उसको वीणा और हारमोनियम बजाना आता था और उसका गला भी बहुत सुरीला था, यानी बहुत सुर में गाती थी। उसके माता पिता की कुछ ही समय पहले मृत्यु हो गई थी, इसलिए उसके अंकल उसे अपने साथ रहने के लिए ले आए थे। मुझे लगा कि Ranga के लिए यही सूटेबल लड़की है। मेरा अक्सर रत्ना के घर पे, रामा राव के घर पे आना जाना था, तो उस लड़की से भी मैं बहुत जल्दी हिल मिल गया। वो भी मुझसे बहुत आराम से बात करती थी। उस लड़की का नाम रत्ना था। रत्ना मुझे Ranga के लिए बहुत अच्छी लगी। रत्ना से मैं चाहता था कि उसकी शादी हो जाए, इसलिए मैंने अपना मेल जोल और ज़्यादा बढ़ाया और एक दिन मैंने प्लान किया और रामा राव से की वाइफ से बोला कि मैं आपके लिए थोड़ा सा छाछ भेज दूँगा, रत्ना से कहिएगा मेरे घर से आके ले जाए। रत्ना आई, ये फ्राइडे का दिन था और उसने एक बहुत सुंदर सी अच्छी साड़ी पहन रखी थी, क्योंकि इस समय रत्ना की एज उसके अंकल के हिसाब से शादी के लायक थी, तो इसलिए उस समय जब भी घर से लड़की निकाली जाती थी बाहर तो बहुत सजा के अच्छे से तमीज़ से रखा जाता था उनको। तो इस इस समय रत्ना ने बहुत सुंदर सी साड़ी पहन रखी थी। मेरे कहने पर वो कमरे में रुकी, बैठी और मैंने उसके बाद Ranga को भी वहीं बुला लिया था। मैंने रत्ना से कहा कि तुम एक गाना गाओ। जब वो सुरीला गाना गा रही थी तो Ranga दरवाजे के बाहर खड़ा हुआ उस आवाज़ से ठिठक गया। अब वो ये जानने की कोशिश करने लगा कि इतनी सुरीली आवाज़ किस, किसकी है, कौन गा रहा है। और जैसे ही वो धीरे से झाँक करके उसने कमरे में देखा, रत्ना ने उसको देख लिया और रत्ना सक पकाकर चुप हो गई और जाकर एक कोने में खड़ी हो गई। अब मैंने Ranga से कहा कि आओ अंदर बैठो। Ranga अंदर आके बैठ गया। फिर वो लगातार बातचीत के दौरान रत्ना को देखे जा रहा था और मैं ये नोट कर रहा था कि रत्ना को वो बराबर देखे जा रहा है। रत्ना शर्मा के कोने में गर्दन नीचे करके खड़ी हुई थी। अचानक Ranga बोला कि जब मैं अंदर आया तो ये अच्छा गाना गा रही थी, लेकिन मुझे देखकर चुप हो गई, लगता है मुझे जाना चाहिए। अब उसने कहा तो सही, लेकिन वो हिला नहीं। अब मैं यही सोच रहा था कि ये इसके आकर्षण में बंधा हुआ है। खैर जो भी हो, रत्ना शर्मा करके अंदर चले गई। अब Ranga की उत्सुकता रत्ना के बारे में बढ़ गई थी। उसने मुझसे पूछा कि अंदर ये लड़की कौन है? तो मैं उसके मन के भाव समझ गया था। मैंने उसे छेड़ते हुए बस इतना कहा, क्या फ़र्क पड़ता है अंदर कोई भी हो, ये जो भी है इसकी शादी हो चुकी है। ये सुन करके Ranga का चेहरा उतर गया। वो बोला कि मुझे ज़रा काम है, मुझे घर जाना है। ये कहते हुए वो चला गया। अब मैंने अपने प्लान के हिसाब से हमारे गाँव के शास्त्री जी के पास गया और उन्हें ये समझा दिया कि उन्हें मैं Ranga को लेके आऊँगा तो उन्हें क्या बोलना है, क्या समझाना है, और वो सारी बात सितारों के आधार पर ही कहें, जैसे कि पंडित लोग कहते हैं कि ये सितारा ऐसा कह रहा है, ये सितारा ऐसा कह रहा है। मैं सब कुछ समझा करके वापस आ गया।
अब उस दोपहर को मैं Ranga से मिला तो वो वैसा ही था जैसा अक्सर दिखता था। मैंने उससे कहा, क्यों, क्या बात है, तुम कुछ परेशान दिख रहे हो? बोलता है, नहीं, कुछ खास नहीं। तो मैंने कहा, क्यों, दर्द हो रहा है क्या सर में? तो बोलता है, हाँ, थोड़ा सा, बस अक्सर ऐसा ही रहता है। तो मैंने उससे कहा कि चलो मुझे ये बताओ कि लड़की को चूज करने के मामले में सोच सोच करके ही तो तुम्हारे सर में दर्द नहीं हुआ है। चलो आओ हम शास्त्री जी के पास चलते हैं, वो हमें ज़रूर से बताएँगे कि गुरु और शनि की दशा तुम्हारे लिए कितनी फेवरेबल है या तुम्हारी शादी कब होगी। आओ उनसे चल के पूछते हैं। अब शास्त्री जी तो पूरी तरह तैयार बैठे हुए थे। जैसे ही हम वहां पहुंचे, उन्होंने अपनी पोथी पतरा खोले और उनको गुरु, शनि, शुक्र, राहु सारे ग्रहों को एक लाइन में लेते हुए उन्होंने पूरी की पूरी कुंडली रत्ना की रत-, Ranga के सामने रख दी और उनका हर शब्द, हर वाक्य रत-, Ranga, रत्ना की तरफ ही इशारा कर रहा था, जैसे कि मैंने उनको पढ़ाया था। और आखिर में वो बोले कि जिस लड़की से तुम्हारी शादी होगी उसका नाम किसी रत्न के ऊपर होगा, कोई अमूल्य रत्न। तो अचानक से उनके मुंह से नाम निकला रत्न। तो रत्ना नाम सुनकर के Ranga के चेहरे पे एक खुशी की लहर दौड़ाई, लेकिन अचानक से वो बुझ गया और बोला, लेकिन उसकी तो शादी हो चुकी है। तो शास्त्री जी ने कहा, ये सब मैं नहीं जानता, हो सकता है कोई और लड़की होगी, लेकिन मैंने तुम्हें वो बताया है जो शास्त्रों में लिखा है। अब हम दोनों शास्त्री जी के पास से लौट करके आए तो रास्ते में रामाराव का घर पड़ता था। रत्ना दरवाजे पर ही खड़ी थी। मैं चुपचाप से अकेला अंदर गया और एक मिनट ही बाद ही बाहर आ गया। और आकर मैंने Ranga से कहा कि बड़ी हैरानी की बात है, ये लड़की तो शादीशुदा नहीं लगती, क्योंकि मुझे थोड़े दिन पहले ही किसी ने बताया था कि इसकी शादी हो चुकी है। और अब शास्त्री ने जब मुझसे कहा कि रत्ना का नाम सामने आ रहा है, तो मैंने जाकर के पूछताछ की तो मालूम पड़ा कि रत्ना तो शादीशुदा नहीं है। और मुझे ऐसा लगता है कि तुम भी लगातार रत्ना के बारे में ही सोच रहे हो। खाओ कसम, मैं झूठ बोल रहा हूँ। तो Ranga ने ये स्वीकार किया कि नहीं, मेरी सारी बातें सच हैं, वो रंग-, रत्ना के बारे में ही सोच रहा था। अब उसी शाम मैं फिर शास्त्री जी से मिलने के लिए उनके घर पहुंचा और शास्त्री जी से मैंने सब कुछ बताया और उनकी तारीफ भी की कि आपने बड़े अच्छे से Ranga के मन की बात निकलवा ली और Ranga ने स्वीकार कर लिया है कि वो रत्ना को पसंद करता है। इस तरह से Ranga और रत्ना की शादी तय हुई। और तीन साल बाद अब जब उसका बेटा, Ranga का बेटा तीन साल का हो चुका है, तब वो एक दिन मेरे घर आया और मुझे डिनर के लिए इनवाइट किया। मैंने पूछा क्या हुआ, क्या ओकेजन है? तो उसने कहा ये श्यामा का जन्मदिन है। श्यामा उसके बेटे का नाम था। मैंने उससे कहा श्यामा नाम क्यों रखा है, तुम्हारे बच्चे इतने सुंदर और प्यारे हैं, कोई अच्छा सा प्यारा सा नाम क्यों नहीं रखते, जैसे कि तुम और रत्ना दोनों कितने सुंदर हो, तुम्हारे बच्चे भी उतने ही सुंदर हैं।
और अब तो तुम्हारी पत्नी फिर से आठ महीने की गर्भवती है, प्रेग्नेंट है, तो तुम्हारी वाइफ की हेल्प करने के लिए कौन आता है? तो Ranga ने कहा कि मेरी बहन उसकी हेल्प करने के लिए घर पे आ गई है। और जब मैं उनके घर पहुँचा डिनर के लिए तो छोटा सा श्यामा मेरे पैरों पे आके लिपट गया। उसे प्यार से गोदी में भर के मैंने उसका माथा चूमा और वो सारी पुरानी बातें, पुरानी कहानी मेरी आँखों के सामने फिर से ताज़ा हो गई। तो रीडर्स, व्यूअर्स, ये थी Ranga's marriage की कहानी कि किस तरह राइटर के एफर्ट से Ranga की शादी पक्की हुई और उसके प्यारे प्यारे से बच्चे हुए। I hope आपको ये कहानी बहुत इंटरेस्टिंग लगी होगी। प्लीज़ इसको आगे लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा।